एकादश के सभी बच्चों का आज 7 अगस्त 2020 के इस बैंकिंग के वीडियो लेक्चर में हार्दिक स्वागत। आज हम पढ़ने वाले हैं मुद्रा स्फीति के प्रकार, काइंड्स ऑफ इन्फ्लेशन। अनेक प्रकार की मुद्रा स्फीति होती हैं, वर्गीकरण भी विभिन्न आधारों पर किया गया है। पहला है नियंत्रण के आधार पर। देखिए, नियंत्रण, सरकारी नियंत्रण की मात्रा के आधार पर मुद्रा स्फीति को दो भागों में बांटा जाता है। पहला है खुली मुद्रा स्फीति, ओपन इन्फ्लेशन। जब बढ़ती हुई कीमतों पर सरकार की ओर से कोई नियंत्रण नहीं लगाया जाता और कीमतों में वृद्धि मांग व पूर्ति के परिवर्तन के अनुसार ही होती है, तब यह खुली मुद्रा स्फीति कहलाती है। यानी कि सरकार इसमें कीमतों को नियंत्रित करने के लिए कहीं पे भी कोई भी आ, कोशिश नहीं करती, या यूँ कह लें कि कोई दखल नहीं देती। इसे खुली मुद्रा स्फीति, ओपन इन्फ्लेशन कहा जाएगा। दबी मुद्रा स्फीति क्या होती है? सप्रेस्ड इन्फ्लेशन। जब सरकार बढ़ती हुई कीमतों को विभिन्न उपायों जैसे राशनिंग, कीमत नियंत्रण आदि के द्वारा रोकती है तो इसे दबी मुद्रा स्फीति कहा जाता है। किंतु भविष्य में जैसे ही सरकारी नियंत्रण हटाए जाते हैं तो कीमतें एकदम तेज़ी से बढ़ने लगती हैं। ये था नियंत्रण के आधार पर खुली मुद्रा स्फीति और दबी मुद्रा स्फीति। अब हम जानने वाले हैं क्षेत्र के आधार पर। जी, इस आधार पर मुद्रा स्फीति तीन प्रकार की होगी। क्षेत्रीय या खंडीय मुद्रा स्फीति। जब किसी देश के किसी एक भाग में ही कीमतें बढ़ती चली जाएं तो इसे क्षेत्रीय मुद्रा स्फीति बोलते हैं। राष्ट्रीय मुद्रा स्फीति वह होती है जब मुद्रा स्फीति का प्रभाव समस्त देश में पाया जाता हो, उसे राष्ट्रीय मुद्रा स्फीति कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा स्फीति, जब अनेक राष्ट्र एक साथ मुद्रा प्रसार से ग्रस्त होते हैं तो यह अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा स्फीति कहलाती है। बात करेंगे गति या तीव्रता के आधार पर। तो गति या तीव्रता के आधार पर आपने अभी मंद या रेंगता हुआ मुद्रा प्रसार, चलता हुआ मुद्रा प्रसार, दौड़ता हुआ मुद्रा प्रसार और सरपट दौड़ता हुआ या तीव्रगामी मुद्रा प्रसार आपने अभी ठीक इसी टॉपिक से पहले इसी अध्याय में इसका अध्ययन कर लिया है। चौथी कैटेगरी है समय के आधार पर मुद्रा प्रसार। ये तीन प्रकार के हैं। युद्धकालीन मुद्रा प्रसार, वार टाइम इन्फ्लेशन। युद्ध के खर्चों को पूरा करने के लिए सरकार युद्ध काल में अत्यधिक मुद्रा जारी कर देती है, यानी कि निर्गमित कर देती है। ऐसे समय में उपभोक्ता वस्तुओं के उत्पादन में वृद्धि तो हो नहीं पाती, बल्कि देश में फौजी सामान ज़्यादा उत्पादित किया जाता है। इससे उपभोक्ता वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि हो जाती है। इस स्थिति को युद्धकालीन मुद्रा स्फीति बोलते हैं। और सरकार को मजबूरन इसलिए अत्यधिक मुद्रा जारी करनी होती है क्योंकि जब उत्पादन उपभोक्ता वस्तुओं का कम होता है तो इनकी महंगाई बढ़ चुकी होती है और सरकार नहीं चाहती कि उसके देश के लोगों को मुद्रा की कमी के चलते आवश्यक वस्तुएँ उपलब्ध ना हो पाएँ। तो इसलिए सरकार क्या करती है, अत्यधिक मुद्रा जारी करती ही है और परिणाम स्वरूप ये होता है कि इन्फ्लेशन बढ़ती चली जाती है। फिर बात आती है दूसरी कैटेगरी, आई मीन दूसरे टाइप की, जो समय के आधार पर है। दूसरा टाइप युद्धोत्तर मुद्रा मुद्रास्फीति, पोस्ट वार इन्फ्लेशन। युद्ध समाप्त हो गया, कई कारणों से मुद्रास्फीति उसके बाद भी जारी रहती है, जैसे युद्ध से जर्जर अर्थव्यवस्था के पुनर्निर्माण के लिए भारी मात्रा में धनराशि व्यय करती है सरकार। युद्ध की अवधि में लगाए गए करों को कम या समाप्त कर लिया जाता है। सरकार ऋण देना चाहती है लोगों को। सरकारी ऋणों की वापसी के कारण जनता के पास मुद्रा की पूर्ति भी बढ़ जाती है, तो फलस्वरूप वस्तुओं और सेवाओं की मांग बढ़ती चली जाती है। अच्छा, तीसरा है कभी-कभी हारने वाले देश द्वारा विजेता विजेता देश को हर्जाने के रूप में भारी धनराशि चुकानी पड़ती है और इससे भी मुद्रास्फीति की संभावना रहती है, क्योंकि उस देश में मुद्रा की स्थिति बढ़ जाती है। तीसरी है शांतिकालीन मुद्रास्फीति। विकासशील राष्ट्रों में शांतिकाल में अपने विकास कार्यक्रमों को पूरा करने के लिए भारी मात्रा में वित्तीय साधनों की आवश्यकता पड़ती है, तो सरकार को घाटे की वित्त व्यवस्था भी करनी पड़ती है। घाटे की वित्त व्यवस्था आप लोग जानते होंगे। घाटे की वित्त व्यवस्था वह व्यवस्था है जिसमें सरकार की जो आय होती है वह कम होती है और उसके व्यय, सरकार के व्यय जो होते हैं उसके बजट में ज़्यादा रखे जाते हैं, आय से भी ज़्यादा रखे जाते हैं। अब सवाल यह है कि अगर किसी व्यक्ति के पास आय कम है और उसके खर्चे ज़्यादा हैं तो वह जो खर्चों को करने के लिए जो कमी पड़ेगी वो कहाँ से पूरा करेगी? या तो उसे भीख मांगना होगा या उसे ऋण लेना होगा। व्यक्तियों के पास यही सिर्फ दो ऑप्शन है, लेकिन सरकार के पास एक तीसरा ऑप्शन भी है कि सरकार अपने खर्चों को जो कि उसकी आय से अधिक हैं, उस अंतर को पूरा करने के लिए सरकार नए नोट छाप ले। अब ये सामान्य व्यक्ति नए नोट छापने का विकल्प उसके पास नहीं होता, लेकिन सरकार के पास होती है। तो सरकार जैसे ही नए नोट छापेगी, मुद्रा की आ, मात्रा बढ़ने से देश में मुद्रास्फीति आती चली जाती है। इसे शांतिकालीन मुद्रास्फीति भी कहा जाता है। एक और कैटेगरी है प्रक्रिया के आधार पर। जिन प्रक्रियाओं के कारण मुद्रास्फीति प्रोत्साहित होती है उनके आधार पर मुद्रास्फीति को निम्नलिखित वर्गों में रखते हैं। एक है घाटा प्रेरित मुद्रास्फीति, डेफिसिट इंड्यूस्ड इन्फ्लेशन। जब सरकार अपने बजट के घाटे को पूरा करने के लिए घाटे की वित्त व्यवस्था यानी कि अतिरिक्त नई पत्र मुद्रा जारी करती है तो मुद्रा की पूर्ति तो काफ़ी बढ़ जाती है, लेकिन उत्पादन में इसके अनुरूप वृद्धि नहीं हो पाती, जिससे मुद्रा की मात्रा ज़्यादा बढ़ती है और वस्तुओं की मात्रा भी बढ़ती है मगर उतनी नहीं बढ़ पाती, तो फाइनली वस्तुओं की शॉर्टेज हो जाती है और जिससे महंगाई बढ़ जाती है। ऐसी स्थिति में जो महंगाई होती है उसे घाटा प्रेरित या बजटीय मुद्रास्फीति बोलते हैं, क्योंकि इस बजट में ही ये घाटे की मुद्रा व्यवस्था को अपनाया जाता है, इसीलिए इसको कभी-कभी बजटीय मुद्रास्फीति भी बोलते हैं और कभी-कभी घाटा प्रेरित मुद्रास्फीति भी बोला जाता है। अब हम बात करते हैं आगे की उत्पादन जनित स्फीति, प्रोडक्शन बेस्ड इन्फ्लेशन। कभी-कभी बाढ़ आने या मानसून के असफल हो जाने, हड़ताल, तालाबंदी आदि के कारण उत्पादन में तो कमी हो जाती है, किंतु मुद्रा की मात्रा में कमी नहीं होती। ऐसी स्थिति में मुद्रा ज़्यादा रहती है या यूँ कहें उतनी ही रहती है, लेकिन उत्पादन कम होने से वस्तुओं की उपलब्धता कम हो जाती है। तो इससे जो महंगाई या इससे जो मुद्रा स्फीति आती है उसे हम उत्पादन जनित स्फीति बोलते हैं। तीसरी कैटेगरी है मजदूरी प्रेरित मुद्रा स्फीति, वेज इंड्यूस्ड इन्फ्लेशन। श्रम संघों की श्रम संघों की शक्तिशाली होने पर जब उनकी सौदा सौदा करने की शक्ति बढ़ जाती है, यानी बार्गेनिंग पावर उनकी बढ़ जाती है, जिससे श्रमिक अपनी मजदूरी बढ़वाने में सफल हो जाते हैं। और इसके परिणाम स्वरूप होता क्या है, इसके परिणाम स्वरूप उत्पादन लागतें बढ़ने लगती हैं और उत्पादन लागत बढ़ने की वजह से महंगाई बढ़ जाती है। तो ऐसी मुद्रास्फीति को मजदूरी प्रेरित मुद्रास्फीति कहा जाता है। आप लोग जानते होंगे कि किसी भी वस्तु की लागत में मजदूरी यानी कि लेबर कॉस्ट का काफ़ी बड़ा हिस्सा होता है। अगर मजदूरी बढ़ जाए तो बहुत बार उसकी लागत बढ़ती ही है और लागत बढ़ने से वस्तुओं के मूल्य बढ़ जाते हैं, कीमतें बढ़ जाती हैं और इससे जो महंगाई उत्पन्न होगी उसको मजदूरी प्रेरित मुद्रास्फीति की वजह से माना जाएगा। चौथा है लाभ प्रेरित मुद्रास्फीति। कुछ देशों में बड़ी-बड़ी कंपनियां अपनी वस्तुओं की कीमतें तय करते समय लागत के ऊपर एक निश्चित प्रतिशत लाभ के रूप में और बढ़ा देती हैं, जिससे कीमतें काफ़ी बढ़ जाती हैं, ऊंची निर्धारित हो जाती हैं और इस वजह से महंगाई जो बढ़ती है उसे लाभ प्रेरित मुद्रास्फीति कहा जाएगा। तो ये आपने अभी जो जाना ये क्या था, प्रक्रिया के आधार पर मुद्रास्फीति, कारणों के आधार पर मुद्रास्फीति, जरा इसे भी जान लें। मांग प्रेरित मुद्रास्फीति, डिमांड पुल इन्फ्लेशन, जब जनसंख्या में वृद्धि हो, जीवन स्तर में वृद्धि हो, इन कारणों से वस्तुओं की प्रभावी मांग है वो बढ़ जाए और वस्तुओं की पूर्ति में मांग के अनुरूप वृद्धि न हो पाए तो उनकी कीमतें बढ़ जाएंगी। ऐसी कीमत वृद्धि को मांग प्रेरित मुद्रास्फीति कहा जाएगा। लाग वृद्धि सॉरी लागत I am sorry लागत वृद्धि मुद्रास्फीति, कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, ये वो होती है जो आप अभी पढ़ रहे थे, उत्पादन वाले में आपने पढ़ा था ना, उत्पादन जनित या मजदूरी प्रेरित, मजदूरी बढ़ने से लागत बढ़ती थी, तो बात वही है, लेकिन यहाँ इन्होंने दूसरी कैटेगरी में चूंकि इसे रखा है। देखिए ये जो कैटेगरीज हैं, अलग-अलग कैटेगरीज में भी सेम चीज़ों को भी कभी-कभी डिस्कस करते हुए आप देखेंगे तो उसे आप ये न मान के चलें कि इन कैटेगरी, ये तो सिर्फ समझाने के लिए अलग-अलग आधार बना दिए गए हैं। मुद्रास्फीति तो वही है, बस खाली आप उसे अलग-अलग एंगल से देख रहे हैं सिर्फ, ठीक है। तो लागत वृद्धि मुद्रास्फीति क्या है, कॉस्ट प्लस कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, जब किसी देश में उत्पादन के साधनों के पुरस्कार यानी कि कीमतें, उत्पादन के साधनों के पुरस्कार का मतलब है कि उत्पादन के जो साधन होते हैं भूमि, श्रम, पूंजी और एंटरप्रेन्योरशिप, तो इनका पुरस्कार, इनका पेमेंट होता है जो आप लोगों को करते हैं। भूमि के बदले आपको उसको लैंड ओनर्स को आपको रेंट देना होता है, श्रम जो होते हैं श्रमिक, उनको रेमुनरेशन देना होता है, कैपिटल पर इंटरेस्ट देना होता है, और एंटरप्रेन्योरशिप जिसकी होती है एंटरप्रेन्योर्स को आपको प्रॉफिट देना होता है। ये पुरस्कार कहलाते हैं उत्पादन के इन साधनों के बदले में। और इन पुरस्कारों की कीमतें अगर बढ़ जाएं तो क्या होगा कि लागत वृद्धि हो जाएगी। हालांकि इससे उत्पादन में कोई वृद्धि नहीं होगी, लेकिन लागत में वृद्धि हो जाएगी। तो इससे क्या होगा, उत्पादन में कोई वृद्धि हुई नहीं और लागत में वृद्धि हो गई, तो कीमतों में जो वृद्धि होगी उसे लागत वृद्धि मुद्रास्फीति बोलते हैं। साख मुद्रास्फीति क्या होती है? क्रेडिट इन्फ्लेशन। जब देश के व्यापारिक बैंक उदार ऋण नीति अपनाकर, यानी कि कम शर्तों पे, कम ब्याज दरों पर, कम औपचारिकताओं के साथ जब ऋण दिया जाता है तो उसको उदार ऋण नीति कहा जाता है। और जब ये सरकारें या व्यापारिक बैंक इस तरह की उदार नीतियाँ अपनाती हैं, उदार ऋण नीतियाँ अपनाती हैं और अधिकाधिक यानी ढेर सारा यानी कि अधिक से अधिक धनराशि लोगों को उधार देती हैं, तो साख विस्तार के कारण लोगों के पास मुद्रा की पूर्ति बढ़ जाती है और इससे वो अधिक से अधिक वस्तुओं की डिमांड क्रिएट करते हैं और फलस्वरूप मुद्रास्फीति बढ़ती है। इसको साख मुद्रास्फीति कहा जाता है। ठीक। चलन मुद्रास्फीति, करेंसी इन्फ्लेशन। प्रचलन में मुद्रा की मात्रा बढ़ने किंतु वस्तुओं के उत्पादन में उस अनुपात में वृद्धि न होने के कारण कीमतों में जो वृद्धि होती है उसे आप चलन मुद्रास्फीति बोलते हैं। मतलब मात्रा प्रचलन में बहुत बढ़ जाए, जो मात्रा मुद्रा की यूज में है लोगों के पास, चाहे वो प्रचलन में मात्रा इसलिए बढ़ रही हो कि मुद्रा की वेलोसिटी बढ़ गई, चलन गति, या मुद्रा की मात्रा बढ़ गई, दोनों स्थितियों में मुद्रा की मात्रा बढ़ती है, लेकिन अगर उत्पादन में उसी अनुपात में बढ़ोतरी ना हो तो महंगाई आएगी और उस महंगाई को हम बोलेंगे चलन मुद्रा स्फीति, करेंसी इन्फ्लेशन। अतिनिवेश मुद्रा स्फीति क्या है? ओवर इन्वेस्टमेंट इन्फ्लेशन। जब किसी देश में अधिक लाभ कमाने के लिए उद्यमियों द्वारा अधिकाधिक पूंजी लगा दी जाती है इंडस्ट्रीज वगैरह में, तो मुद्रा शीघ्र ही प्रचलन में आ जाती है। मुद्रा शीघ्र ही प्रचलन में आ जाती है, लेकिन उत्पादन उतनी शीघ्रता से प्रारंभ नहीं होता। अब आप कहेंगे कि जब कोई भी व्यक्ति अपनी पूंजी फैक्ट्रीज में लगा देगा ढेर सारी, तो मुद्रा प्रचलन में कैसे आ जाएगी? आप जानते हैं फैक्ट्रीज जो हैं वो भूत प्रेत तो चलाते नहीं हैं, लोग ही तो चलाएंगे। तो लोग जो उन फैक्ट्रीज में काम कर रहे होंगे, वो उन्होंने काम करना शुरू किया और उनको उनका रेमुनरेशन मिलना शुरू हो गया, यानी कि अधिकाधिक जब निवेश होगा तो रोजगार बढ़ेंगे और लोगों को रोजगार के बदले में रेमुनरेशन मिलेगा। इससे मुद्रा की आ, उनके पास उपलब्धता बढ़ जाएगी और इसे बोला जाएगा मुद्रा का शीघ्र प्रचलन यानी सर्कुलेशन में आ जाना। लेकिन उत्पादन किसी भी फैक्ट्री में एकदम से नहीं होता, वो टाइम लेता है। तो वो जो टाइम लैग होता है, लोगों के पास पैसा पहले आता है और वस्तुएँ बहुत बाद में आ पाती हैं, तो परिणामता क्या होता है, प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि होने से कीमतों में वृद्धि हो जाती है। मतलब यह है कि लोग मांग ज़्यादा करते हैं और उस समय तक उत्पादन उतना उपलब्ध नहीं हो पाता और इससे महंगाई बढ़ जाती है। इसे अतिनिवेश मुद्रास्फीति कहा जाता है। अवमूल्यन जनित मुद्रास्फीति, जरा सा समझना, इन्फ्लेशन थ्रू डिवैल्यूएशन। जब देश की सरकार अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करती है तो उसके आयातों में कमी और निर्यातों में वृद्धि हो जाती है। इसे समझना पड़ेगा। अवमूल्यन क्या है, डिवैल्यूएशन। एक तो शब्द था डिमोनेटाइजेशन जो 2016 में हुआ। डिमोनेटाइजेशन में सरकार अपने कुछ नोट जो हैं वो चलन से बाहर करती है, लेकिन अवमूल्यन यानी कि डिवैल्यूएशन में सरकार अपनी मुद्रा यानी कि जैसे भारत में रुपया है उसके मूल्य को जिन भी करेंसी के आधार पे वह उनका मूल्यांकन करती है उसके मुकाबले घटा दे। जैसे भारतीय रुपये को अमेरिकन डॉलर के मुकाबले में उसके मूल्य को मापा जाता है, तो अगर मान लेते हैं ये पहले से सत्तर रुपये पर डॉलर हो और इसे घटा करके बहत्तर रुपये कर दिया जाए या पचहत्तर रुपये कर दिया जाए पर डॉलर, तो ये अवमूल्यन कहलाएगा। सरकार जब जानबूझ के इसे करती है तो इसे डिवैल्यूएशन कहा जाता है। इससे क्या होता है, आयातों में कमी हो जाती है और निर्यातों में वृद्धि हो जाती है। अब कैसे होगा ऐसा? देखिए, पहले आपको जिस वस्तु के बदले देने पड़ते थे सत्तर डॉलर, अब आपको देने पड़ेंगे पचहत्तर, आई मीन माफ़ कीजिएगा, पहले एक डॉलर के बदले आपको देने पड़ते थे सत्तर रुपये, अब आपको उसी एक डॉलर की कीमत के बदले देने पड़ेंगे पचहत्तर रुपये, तो पाँच रुपये बढ़ गए ना। तो ऐसे में वो लोग जो आयात के व्यापार में, व्यवसाय में लगे हुए थे, इंपोर्ट करते करने वाले जो लोग थे, इम्पोर्टर्स, वो अपने इम्पोर्ट्स में कमी करना शुरू कर देंगे। वो केवल अनिवार्य वस्तुओं को ही मंगाएंगे या उन्हीं वस्तुओं को मंगाएंगे जिन पे उन्हें मार्जिन ज़्यादा था, और अगर उन पे पाँच रुपये बढ़ भी गया है तो भी उनका लाभ कम से कम इतना बचा रहे कि वह उन वस्तुओं का आयात कर सकें। ऐसे में जो बिल्कुल मार्जिन पर थी ऐसी वस्तुओं के आयात वो नहीं कर पाएंगे और इस वजह से आयातों में कमी आ जाएगी। अच्छा, निर्यातों में इसलिए वृद्धि हो जाती है कि पहले जहाँ पर एक डॉलर कोई अमेरिकन तो एक डॉलर ही पे करना चाहता है, पहले आपको मिलते थे सत्तर रुपये, अब आपको मिलेंगे पचहत्तर रुपये। ये पाँच रुपये जो एक्स्ट्रा मिलेंगे इससे आप अति उत्साहित हो जाएंगे और आपके निर्यातों में वृद्धि हो जाएगी। तो फिर से जानेंगे, जब देश की सरकार अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करती है, अर्थात मूल्य घटा देती है अपने देश की मुद्रा का विदेशी मुद्रा के मुकाबले में, तब उस देश में आयातों में कमी आती है और निर्यातों में वृद्धि होती है। अब समझना जरा, देश में उपभोक्ता वस्तुओं की कमी हो जाना स्वाभाविक है। आयात जो वस्तुएं आती थी वो जितनी आती थी उतनी नहीं आई, और जितनी वस्तुएं देश से बाहर जाती थी उससे ज़्यादा चली गई, तो देश में उपभोक्ता वस्तुओं की कमी हो जाना स्वाभाविक है। इससे कीमतों में वृद्धि हो जाएगी और इसीलिए ये जो महंगाई होगी इसको हम क्या बोलेंगे, इन्फ्लेशन थ्रू डिवैल्यूएशन।
आयातित मुद्रास्फीति, इम्पोर्टेड इन्फ्लेशन, जब किसी देश को विवश होकर पेट्रोल आदि वस्तुओं को विदेशों से अधिक कीमत पर खरीदना पड़ता है तो इससे अन्य वस्तुओं की कीमतों में भी वृद्धि हो जाती है, इसे आयातित मुद्रास्फीति कहते हैं। मुझे लगता है कि ये आसान है समझना। आठवां पढ़ते हैं। आठवां क्या है? विदेशी व्यापार नियंत्रण मुद्रास्फीति। देखिए, inflation through restriction on foreign trade, यदि किसी देश में निर्यातों को प्रोत्साहित और आयातों को हतोत्साहित किया जाता है, जैसे कि चाइना। चाइना में हम क्या चाहते हैं कि आयात वहाँ से अब ना हो या ना के बराबर हो। क्यों? उसके कई सारे कारण हैं, आप सभी लोग उनसे परिचित हैं। और हम निर्यात चाहते हैं कि हमारे हो जाएं उस देश में, ताकि हमारा जो भुगतान संतुलन है कम से कम उस देश के साथ वो सुधर जाए, वो ठीक हो जाए। ठीक, भुगतान असंतुलन क्या होता है? वैसे तो भुगतान संतुलन ही शब्द है, और ये जब नेगेटिव में होता है तो उसे आप भुगतान असंतुलन बोल सकते हैं, but technically there is no such kind of word जिसे आप भुगतान असंतुलन बोल सकें। भुगतान संतुलन क्या होता है मैं बता दूं आपको। जब हमारे आयात निर्यातों से ज़्यादा हो जाते हैं किसी देश के साथ, या यूँ कह लें overall rest of the world, यानी कि पूरी दुनिया बाकी दुनिया के साथ हमारे जो आयात और निर्यात हैं उनमें आयात ज़्यादा हों और निर्यात कम हो मूल्य के मौद्रिक रूप में, तो उसे भुगतान असंतुलन कहा जाता है। यानी कि हमारा जो भुगतान संतुलन है, बैलेंस ऑफ ट्रेड, वो ठीक स्थिति में नहीं है, माइनस में चला गया। और अगर निर्यात ज़्यादा हो आयातों से तो वो बेहतर माना जाता है। फ़िलहाल हम कभी-कभी किसी देश विशेष के साथ ये चाहते हैं कि वहाँ पे निर्यात तो ज़्यादा हो जाएं और आयात कम हो जाएं, तो इससे देश में क्या होगा, हाँ, जब हम आयात कम करने लगेंगे, निर्यात ज़्यादा करने लगेंगे, तो उस देश में क्या होगा, वस्तुओं में, उपभोक्ता वस्तुओं में कमी आ जाएगी, उपलब्धता में कमी आ जाएगी, कीमतें बढ़ जाएंगी। और संरक्षण की नीति अधिक समय तक अगर जारी रहेगी तो उद्योगों उद्योगों में कार्यकुशलता गिरती रहेगी और इससे कारण देश का जो माल होता है वह भी महंगा होता चला जाता है। तो कुल मिलाकर के ये आपने जाने कि जो मुद्रास्फीति है उसके प्रकार क्या होते हैं। एक और टॉपिक आज कवर करेंगे, वो है मुद्रास्फीति के कारण। दो भाग हैं इसके कारणों के, एक तो मौद्रिक आय में वृद्धि करने वाले कारण और दूसरे उत्पादन की मात्रा को कम करने वाले कारण। दो ही कारण होते हैं, देश का उत्पादन एज इट इज़ रहे लेकिन लोगों की मौद्रिक आय बढ़ जाए। तो मौद्रिक आय बढ़ाने के कौन कौन से कारण हैं उन्हें जानेंगे सबसे पहले, फिर बात करेंगे मुद्रा की, सॉरी उत्पादन की जो मात्रा है, लोगों की मौद्रिक आय वही रहे लेकिन उत्पादन की मात्रा घट जाए जिससे महंगाई बढ़े। तो ये दोनों कारण हैं जो महंगाई बढ़ने की वजह से हैं, महंगाई बढ़ने के कारण है। पहला है मौद्रिक आय या मांग में वृद्धि करने वाले कारण। देखिए, देश में उत्पादन वृद्धि की तुलना में मौद्रिक आय अधिक गति से बढ़ती है। उत्पादन तो उतना तेज़ी से नहीं बढ़ पाता, लेकिन हाँ लोगों की जो मौद्रिक आय है वो ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती है और लोगों की मौद्रिक आय में वृद्धि निम्नलिखित कारणों से होती है। पहला कारण क्या है? पहला कारण है अनुत्पादक व्यय में वृद्धि। कभी-कभी सरकार प्रतिरक्षा, प्रशासन आदि पर अत्यधिक व्यय करती है और इसके कारण उत्पादन में तो ज़्यादा वृद्धि नहीं होती, लेकिन लोगों की मौद्रिक आय बढ़ जाती है। अब आप कहेंगे कि ये अनुत्पादक व्यय कौन-कौन से होते हैं? सरकार के संचालन के जितने भी विभाग बने हुए हैं, जैसे कि पुलिस है, प्रशासन है, आईएएस, पीसीएस अधिकारी, ये सब क्या करते हैं? सरकार का संचालन करते हैं। यहाँ पे कुछ उत्पादित नहीं होता, ये केवल सरकार चलाने के लिए सारी संस्थाएँ हैं और इन पे जो भी सैलरी वगैरह खर्च होती है वो सब अनुत्पादक व्यय है। तो इससे लोगों की मौद्रिक आय बढ़ेगी, इससे स्फीतिक दशाएँ यानी इन्फ्लेटरी कंडीशंस उत्पन्न होती हैं और महंगाई बढ़ती है। सरकार तथा केंद्रीय बैंक की मौद्रिक नीति, अगर केंद्रीय बैंक या सरकार उदार मौद्रिक नीति या साख नीति अपनाए तो मुद्रा की आपूर्ति बढ़ जाती है, लोगों के द्वारा वस्तुओं और सेवाओं की मांग बढ़ा दी जाती है, लेकिन उसकी पूर्ति उस अनुपात में नहीं बढ़ पाती, परिणामतः कीमतों में वृद्धि हो जाती है। केंद्रीय बैंक दर में भी कमी करके तथा खुले बाजार में प्रतिभूतियां खरीदकर भी साख का विस्तार कभी-कभी कर देता है। घाटे की वित्त व्यवस्था, ये आप अभी पढ़ चुके हैं, मुझे लगता है कि आपको समझ में आता होगा। व्यापारिक बैंकों की साख नीति, कभी-कभी व्यापारिक बैंक अपनी जमा राशियों के पीछे रखे जाने वाले नकद कोष जो हैं उसको और कम करके अनुपातिक रूप से लोगों को ज़्यादा उधार देने लगते हैं। इससे भी मुद्रास्फीति की स्थिति उत्पन्न होती है। मुद्रा के प्रचलन वेग में वृद्धि, जो वेलोसिटी ऑफ सर्कुलेशन आपने पढ़ा था, अगर वो बढ़ जाए, लोग जल्दी जल्दी मुद्रा का उपयोग करने लगे, तो क्या होगा, लोगों के पास जब मुद्रा की मात्रा बढ़ जाएगी तो लोगों में क्या होगा, प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम यानी कि उपभोग की जो प्रवृत्ति है, टेंडेंसी है, प्रोपेंसिटी है, वो भी बढ़ जाएगी। और पूंजी की सीमांत कुशलता यानी कि मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल में वृद्धि होगी। जनता तरलता पसंद करने लगेगी, सॉरी जनता की तरलता पसंदगी कम होगी। तरलता पसंदगी का कम होना मतलब जब लोग अपनी पर्स में या अपने पॉकेट में या अपने तिजोरी में पैसा रखना कम पसंद करने लगे, उसे तरलता पसंदगी में कमी कह कहा जाता है। और अगर कोई व्यक्ति अपने पास अपने पॉकेट में ढेर सारे पैसे रखना पसंद करता है, कुछ लोग होते हैं आप देखिए उनके पर्स में बीस तीस चालीस रुपए होंगे, मतलब अगर अचानक से उन्हें कहीं पे भी अगर एक किलो सेब भी खरीदना हो तो उन्हें दूसरों का मुंह देखना पड़ता है। ये लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल भी तरलता पसंदगी नहीं करते। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी आदत होती है कि भले जेब में उनके एटीएम हो, बट उनके पास कम से कम दस हज़ार पंद्रह हज़ार उनकी पॉकेट में हमेशा बने रहेंगे। ये उनकी आदत है। ऐसे लोगों को कहा जाएगा कि वो तरलता पसंद करते हैं, तरलता पसंदगी का गुण है उनमें, या तरलता पसंदगी अधिक है उनमें। ठीक, तरलता means liquidity, they like to have more cash in their pocket, in their wallet, right. तो जनता में जब तरलता पसंदगी कम हो जाए तो लोग क्या करेंगे, उस पैसे को ज़्यादा खर्च करेंगे वस्तुओं पे। परिवहन तथा संवाद वाहन के साधनों में विकसित हो में विकास हो जाने के कारण मुद्रा प्रचलन में तेज़ी आ जाती है, यानी कि मुद्रा की जो वेलोसिटी है वो बढ़ जाती है और जनता की मौद्रिक आय बढ़ जाती है, इससे महंगाई बढ़ती है। अब बात करते हैं व्यय योग्य आय में वृद्धि। सरकार द्वारा जब करों में छूट दे दी जाती है तो लोगों के पास डिस्पोजेबल इनकम यानी कि खर्च के लायक जो इनकम होती है वो बढ़ जाती है। जैसे किसी भी व्यक्ति की पहले आय हुआ करती थी सौ रुपये और सरकार उस पर टैक्स लगाती थी बीस परसेंट, तो लोगों के पास जो डिस्पोजेबल इनकम बचती थी वो अस्सी रुपये बचती थी। अभी सरकार ने ये बीस परसेंट घटा करके दस परसेंट कर दिया हो तो लोगों के पास सौ में से दस परसेंट जाने के बाद नब्बे बचेगा। तो डिस्पोजेबल इनकम नब्बे रुपये दस रुपये से बढ़ गई और इसे वो जनता जो होगी वो ज़्यादा वस्तुओं के ऊपर खर्च करना चाहेगी, इससे कीमतों में मांग बढ़ने से वृद्धि हो जाएगी। फिर बात आती है निवेश में वृद्धि। सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्र में अधिक निवेश किए जाने से रोजगार और मौद्रिक आय बढ़ती है, जो अभी हम पीछे पड़ चुके हैं। सार्वजनिक ऋणों का भुगतान, जब जनता से जो सरकार ने ऋण लिया था वो उन्हें वापस कर दे तो इसे सार्वजनिक ऋणों का भुगतान कहा जाता है। ऐसी स्थिति में लोगों के पास पैसा वापस आएगा, वस्तुओं और उनकी मांग बढ़ेगी और फलतः वस्तुओं के मूल्य बढ़ जाएंगे। काला धन, काला धन आप लोग जानते होंगे, ऐसा नहीं कि ये काले रंग का होता है। काला धन वो धन कहलाता है जिसमें आप जिस धन पे टैक्स देना था लेकिन आपने उसे आय के रूप में सरकार के समक्ष शो नहीं किया और आपने उस पर टैक्स बचा लिया, ऐसा धन काला धन कहलाता है। कराधान प्रणाली में कमियां होने पर जनता करों की चोरी करने में सफल हो जाती है, जिस कारण देश में बड़ी मात्रा में ब्लैक मनी जमा हो जाता है। यह धन प्रायः उपभोग वस्तुओं पर अनाप शनाप ढंग से खर्च किया जाता है, जिससे वस्तुओं की मांग में बढ़ोतरी होती है और कीमतें भी बढ़ जाती हैं। बात करते हैं दूसरे टाइप के कारण की, उत्पादन की मात्रा और पूर्ति को कम करने वाले साधन। अब हम बात करेंगे उन कारणों की जिसमें वस्तुएं कम हो जाएंगी, मांग जितनी थी उतनी ही रही, लेकिन जब पूर्ति उनकी घट जाएगी तो भी कीमतें बढ़ती हैं। ठीक है, तो ये कब होता है? जब जनसंख्या में अधिक वृद्धि हो जाए। जब देश की जनसंख्या तेजी से बढ़ती है तब वस्तुओं और सेवाओं की मांग भी बढ़ जाती है, लेकिन उत्पादन उस अनुपात में बढ़ नहीं पाता। परिणामतः कीमतों में निरंतर वृद्धि के कारण मुद्रा प्रसार होता है। कुछ प्राकृतिक कारण भी हैं। कभी-कभी देश में बाढ़, सूखा, तूफान, भूकंप, ये प्राकृतिक विपदाएं होती हैं और इनसे फसलें नष्ट हो जाती हैं, कृषि उत्पादन घट जाता है। इससे विभिन्न उद्योगों को पर्याप्त मात्रा में कच्चा माल नहीं मिल पाता और औद्योगिक उत्पादन भी घटता है। किंतु मांग में कमी न हो पाने के कारण वस्तुओं की कीमतें बढ़ती चली जाती हैं। औद्योगिक अशांति, अगर श्रमिक और मालिकों के बीच में झगड़े हो रहे हों, इनकी वजह से हड़ताल, घेराव, तालाबंदी जैसी चीज़ें हो रही हों, तो इसे आप औद्योगिक अशांति बोलते हैं। और इसकी वजह से जब उत्पादन नहीं होगा, घट जाएगा, तो कीमतें भी बढ़ जाएंगी। कृत्रिम दुर्लभताएं, कभी-कभी सरकारी प्रशासन के अकुशल तथा शिथिल होने के कारण जमाखोर और घूसखोर जो होते हैं वो इस तरह की चीज़ें जमाखोरी करने लगते हैं, चीज़ों को अनऑथेंटिकेटेड रूप में अपने पास जमा करके रखते हैं, स्टोर करके रखते हैं, होल्ड करके रखते हैं। और जब उनकी कृत्रिम शॉर्टेज उत्पन्न हो जाती है, आर्टिफिशियल स्केर्सिटी, उनकी वस्तुओं के मूल्य बढ़ जाते हैं, तब वह बढ़ी हुई कीमतों पर उन्हें बेचकर लाभ कमाना चाहते हैं। तो फिलहाल ये लोग जो ऐसा करते हैं, इसकी वजह से भी स्फीति आती है। तो ये कृत्रिम दुर्लभताओं के कारणों की वजह से भी कभी-कभी आप पाते हैं कि मुद्रास्फीति बढ़ गई है। एक और आता है सरकार की कराधान नीतियाँ। सरकार की कराधान नीति यानी सरकार द्वारा वस्तुओं पर नए कर लगाए जाने और पुराने करों की दरों में वृद्धि किए जाने से कीमतें बढ़ जाती हैं। कभी-कभी निर्यात में वृद्धि, सरकार कई बार विदेशी मुद्रा कमाने के लिए निर्यातों को प्रोत्साहित करती है, आयातों पर प्रतिबंध लगाती है। जब आप निर्यात ज़्यादा करेंगे, आयात कम करेंगे, तो जैसा आप पहले भी सुन चुके हैं, वस्तुओं की कमी होगी देश में और कीमतें बढ़ेंगी। कुछ अंतर्राष्ट्रीय कारण भी होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय कारण में आजकल अधिकांश राष्ट्रों के एक दूसरे के साथ व्यापारिक संबंध हैं। किसी एक देश में कीमत वृद्धि का प्रभाव अन्य देशों की कीमतों पर भी पड़ ही जाता है। वर्तमान समय में अगर किसी दूसरे देश में जहाँ पे पेट्रोल का उत्पादन होता है, अगर वहाँ बढ़ोतरी हो जाए तो हमारे देश में भी सभी वस्तुओं की कीमतें आप पाते हैं कि बढ़ गई हैं। तो ये अंतर्राष्ट्रीय कारण भी हैं। घटते प्रतिफल के नियम की क्रियाशीलता, ये एक अलग सा नियम है, समझना पड़ेगा। देश में विभिन्न उद्योगों में घटते प्रतिफल का नियम लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स लागू होता है। इसका क्या मतलब होता है? जैसे जैसे उत्पादन बढ़ाया जाता है वैसे वैसे उत्पादन लागतें बढ़ती चली जाती हैं। लागतों के बढ़ने से वस्तुओं की कीमतें बढ़ती चली जाती हैं और स्फीतिक दशाएं उत्पन्न होती हैं। मैं आपको एक बात बता दूं कि जैसे आप एक कप चाय बनाते हो तो एक कप चाय बनाने में जितनी लागत आएगी, अगर आप दो या तीन कप चाय बनाएं तो जाहिर सी बात है प्रति आ, कप चाय की लागत कम हो जाएगी। लेकिन अगर आप मान लिया तीस कप चाय बनाएं तो भी हो सकता है कि प्रति कप जो है चाय की लागत कम हो जाए। लेकिन अगर आपको तीन हज़ार कप चाय बनानी हो तो आप पाएंगे कि प्रति कप लागत बढ़ी। क्यों? क्योंकि फिर एक बंदा काम नहीं करेगा। जहाँ पर तीन कप या तीस कप एक ही व्यक्ति बना सकता था चाय, वहीं पे अगर तीन सौ कप चाय बनानी हो तो आपको ज़्यादा लोगों की ज़रूरत होगी, उन्हें ज़्यादा सैलरी पे करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप पाएंगे कि ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉय करने की वजह से या ज़्यादा किचन बनाने की वजह से, ज़्यादा भट्टियाँ लाने की वजह से आप पाएंगे कि प्रति कप लागत बढ़ गई। तो कभी-कभी क्या होता है कि अगर आप शुरुआत करते हैं बहुत कम से तो वहाँ पर तो प्रति इकाई लागत ज़्यादा होती है, लेकिन अगर उसको थोड़ा बढ़ाया जाए तो एक लिमिट तक प्रति इकाई लागत घटती है। लेकिन एक लिमिट के बाद जब आप उत्पादन और बढ़ाना चाहते हैं तो उत्पादन लागतें बढ़ती चली जाती हैं। इसे बोलते हैं लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स, ठीक है। तो ये भी एक कारण है स्फीतिक दशाओं का, क्योंकि बाद में जब ज़्यादा उत्पादन आप करना चाहते हैं तो आपको नए यूनिट लगाने पड़ते हैं, नई फैक्ट्रियाँ लगानी पड़ती हैं और उनकी लागत कहीं ज़्यादा होती है उस लाभ की के मुकाबले में जो नई फैक्ट्री के लगाने से मिलता है। तो कुल मिलाकर के घटते प्रतिफल का नियम क्रियाशील होने की वजह से भी कीमतें बढ़ती हैं। पूंजीगत वस्तुओं का अधिक उत्पादन, आप सभी लोग जानते हैं, हम यहाँ पर जब पढ़ रहे हैं इन्फ्लेशन तो हम उपभोक्ता वस्तुओं का अध्ययन कर रहे हैं। पूंजीगत वस्तुएं वो होती हैं जिनका फर्दर उत्पादन में ही उपयोग किया जाता है। तो विकासशील राष्ट्र जो होते हैं वो उपभोक्ता वस्तुओं का उत्पादन करके उद्योगों को की अपेक्षा आधारभूत उद्योगों पर अधिक ध्यान देते हैं। परिणामतः सामान्य जनता की मौद्रिक आय में वृद्धि की तुलना में उपभोग पदार्थों का जो उत्पादन है वह पिछड़ जाता है और कीमत स्तर बढ़ जाता है। लोपसाइडेड प्रोडक्शन यानी एक तरफा उत्पादन, देश में आवश्यक उपभोक्ता वस्तुओं की उपेक्षा करके आराम तथा विलासिता की वस्तुओं पर कभी-कभी बल दिया जाता है। जो बड़े लोग हैं उनकी उपयोगिता की चीज़ें बनाई जाती हैं, तो इससे भी क्या होता है, अनिवार्य उपभोक्ता वस्तुओं में कमी हो जाती है। जैसे एक उदाहरण लेते हैं, आपको पता होगा जितनी टेक्सटाइल मिल्स हैं, टेक्सटाइल मिल्स में जितना भी साड़ियाँ बनती हैं उसमें एक नियम है कि उन्हें अपने कुल उत्पादन का एक निश्चित प्रतिशत सूती की साड़ियाँ बनानी होंगी। ये सरकार का एक नियम है। अब ये सूती की साड़ियाँ क्यों बनाने की बात आई जानते हैं? मैं बताता हूँ आपको। देखिए, अगर आप कोई सिल्क की साड़ी बनाते हैं या ऐसी साड़ियाँ बनाते हैं जिनकी कीमत पाँच हज़ार है या दस हज़ार है या और भी ज़्यादा है, तो ऐसी साड़ियों पर प्रति साड़ी आपका जो लाभ होगा वो ज़्यादा होगा। लेकिन दो सौ रुपये की जो साड़ी आती है, जो सामान्य सूती की साड़ी है, जो ज़्यादातर बुज़ुर्ग महिलाएं पहनती हैं, जब वो साड़ी ही दो सौ की है या सौ रुपये की है तो उस पर लाभ आप कितना कमा लेंगे। अच्छा, आप ये भी जानते हैं कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो किस लिए काम करती हैं? लाभ के लिए ही तो काम करती हैं। तो उनका लाभ इस पे तो होगा नहीं, इस पे ज़्यादा होगा। तो वो दो सौ रुपये की साड़ी, सूती साड़ी जिसे धोती कहा जाता है, उस धोती पर उत्पादन वो करें, ये उनका ध्यान ही नहीं होगा। वो उत्पादन करना चाहेंगे सिल्क की महंगी साड़ियों पर या और भी महंगी जो साड़ियाँ, डिज़ाइनर साड़ियाँ होती हैं, उन पे वो खर्च करना, उन पे वो ज़्यादा प्रोडक्शन पे ध्यान देना चाहेंगे। तो इससे क्या होगा, इससे जो अनिवार्य जो वस्तुएं हैं जैसे धोती, जिन्हें बुज़ुर्ग महिलाएं पहनती हैं, बुज़ुर्ग लोग पहनते हैं, तो अल्टीमेटली उनके लिए उन वस्तुओं की कमी हो जाएगी और उनके मूल्य बढ़ जाएंगे। तो सरकार ने बाकायदा एक नियम बना रखा है कि टेक्सटाइल मिल्स अपने कुल उत्पादन का एक निश्चित प्रतिशत ऐसी धोतियाँ या ऐसी साड़ियाँ भी बनाएंगी जो कम मूल्य वाली हैं। खैर, अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो क्या होता है कि उपभोक्ता वस्तुओं की कमी होने से उनके मूल्य बढ़ते हैं।
उत्पादन में गतिरोध, जब किसी देश में शक्ति के साधनों, कच्चा माल, श्रम, पूंजीगत सामान आदि की कमी हो जाती है तो उत्पादन में गतिरोध उत्पन्न होने के कारण भी वस्तुओं की पूर्ति कम होती है और कीमतें बढ़ती हैं। तकनीकी परिवर्तन भी इसके लिए उत्तरदायी होते हैं। जब किसी देश में तकनीकी और औद्योगिक परिवर्तनों का क्रम चलता है तो अल्पकाल में उत्पादन कार्य अवरुद्ध हो जाता है, यानी कि रुक जाता है और वस्तुओं की पूर्ति घट जाती है, जिससे मुद्रास्फीति की स्थिति उत्पन्न होती है। कोई नई तकनीक आए तो पुरानी तकनीक के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उन्हें हटाया जाता है, उन मशीनों को रिप्लेस किया जाता है, जिसमें टाइम लगता है ना, और अल्पकाल में उत्पादन कार्य रुक जाता है, अवरुद्ध हो जाता है, वस्तुओं की पूर्ति घट जाती है और मुद्रास्फीति आ जाती है। तो कुल मिलाकर के आपने अभी मुद्रास्फीति के दोनों प्रकार के कारणों को जाना, एक मांग जनित और दूसरा उत्पादन जनित। कल हम पढ़ेंगे मुद्रास्फीति के प्रभाव। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।